लालच का फल एक बार की बात है एक कुत्ता मूँ में रोटी का टुकड़ा लिये कहीं जा रहा था बीच में एक नाला पड़ता था इसकी गहराई बहुत ज़्यादा नहीं थी और पानी भी कम ही था कुत्ता जब पानी में से होकर निकलने लगा तो उसे पानी में अपनी परचाई दिखाई बड़ी कुत्ते ने सोचा पानी में कोई दुसरा कुत्ता रोटी लेकर जा रहा है अगर मैं इसकी रोटी भी छिन लूँ तो मेरे पास ज़्यादा रोटीयां हो जाएगी और मेरा द मुँ खोला तो उसके मुँ की रोटी भी पानी में गिर गई कुत्य को लालज के कारण अपनी खुद की रोटी से भी हात धोना पड़ा और कुत्य को वापस अब खली हात लोटना पड़ा दोस्तों हम बच्वन से सुनते आ रहे हैं कि लालज बुरी बला है अपने पास जितना भी है उसमें संतुष्ट रहना चाहिए इसका मतलब यहां नहीं कि हमें ज़्यादा कमाने के लिए मेहनत नहीं करनी चाहिए खुब कमाई करो लेकिन जितना भी कमाओ उसमें संतुष्ट रहो ऐसा नहीं कि कमा तो लिया है लेकिन इस बास से दुखी है कि और ज़्यादा भी कमा सकते थे ऐसा लालज करने से जो है उसका सूख भी पूरा नहीं मिलेगा दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और सेयर किजिए और ये चैनल को सबस्क्राइब किजिए दोस्तों वीडियो अंतक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद